Hello everyone, welcome to our YouTube channel, आज है 26 सितंबर 2020, आज के हम जो नए दिन के current affairs को discuss करेंगे, आज के questions के संग क्या है 15, तो चले शुरुआत करते हैं आज के आपके पहले questions के जाथ, रसायन और उर्वक मंत्री ने हाल ही में देश में कितने plastic park इस्थापित करने के मंजूरी है, वो यहाँ पर दिया है, तो यहाँ पर बात की जाए, तो यह है यहाँ पर दिया गया है 10, option number आपका क्या होगा, भी आपका correct होगा, अज है यहाँ पर plastic park इस्थापित के जाएंगे 10, और यहाँ पर यह है 2019 के अंदर एक योजना, एक योजना आई थी जिसका नाम है plastic park योजना, इसके तहत यहा पार्क, MP, असम, तमिलाडू, ओडिसा, जारकंड, चतिशगड, उत्राकंड में स्थापित के जाएंगे, भारत सरकार ने पार्क की स्थापना की परियोजना लागत, जो है वो लगभग, 40 करोड परती परियोजना के हिसाब से मंजूरी परदान कर दी है, किस राजस्थान ने मोक्ष कलश योजना 2020 को परसासनिक मंजूरी दे दी है, तो यहाँ पर बात की जाए तो option number आपका C correct होगा, राजस्थान की सरकार ने मोक्ष कलश योजना 2020 की जो परसासनिक मंजूरी है वो दी है, अच्छा इस योजना में जो व्य होगा, वो यहाँ पर कोन भुकतान क विभाग है, वो यहाँ पर इसको pay करेगा, अच्छा यहाँ पर नोडल एजनसी की बात की जाए तो राजस्थान राज्ये, पत परिवहन निगम इसका नोडल एजनसी होगा और वित पोशक कोन सा होगा, यहाँ पर देव इस्थान विभाग, तो यह चीज आपको यहाँ याद रखनी है, राजस्थान की बात हो रही है, तो आप जो मैप देख रहे हैं, यह है राजस्थान का मैप, यहाँ पर बात करें, राजदानी है, जैपूर यह आपको जैपूर दिखरी होगी, मुख्यमंत्री है, अशो गहलोद, जो कि कॉंग्रिस पार्टी से आते हैं, राजए पाल, जो है, यह है, कालराज मिष्र और मुख्य नैदीस है, इंदरजीत मोहंती, अच्छे यहाँ पर लोग सभा की सीटे हैं, 25 राजज़े सभा की सीटे हैं, 10 और विधान सभा की सीटे हैं, 200, अच्छे यहाँ पर उप मुख्यमंत्री भी हुआ करते थे पहले, तो वो यहाँ पर सचिन पैलेट थे लेकिन यहाँ पर अगर हम बात करें इनकी जो पोश्ट है इसको हटा दिया गया है ठीक है यहाँ पर बात की जाए यह पाकिस्तान के साथ अपनी जो इंतराश्टी से मैं वो शेर करता है इसका लवाब पंजाब राज्य है हर्याना उत्त प्रदेश, MP और गुजरात आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे अजया यह चेत्रफल की दर्ष्टी से भारत का सबसे बड़ा राज्य है हाल ही में किस देश के पूर्वे किरकेटर खिलाडी है दिन जोन्स का मुंबई में निधन हो गया है तो यहाँ पर अगर हम बात क अगर आपको यहाँ पर बन जाता है तो प्लीज वीडियो को 2,000 लाइक तक जरूर पहुचाईगा इससे मेरा मोटिवेशन है वो बिल्ड होगा मैं आप लोगों के लिए और भी बहतर करन्ट अफर्ष्ट करने की को मैं आप लोगों की साथ करूँगा ठीक है केंदर सरकार ने 24 सितंबर 2020 को कितने राज्यों को खुले बाजार से 9,913 करोड रुपए अतिरिक्त कर्ज लेनी के मंजूरी दे दी है तो यह यहाँ पर दिया है option number D आपका correct होगा केंदर सरकार ने 24 सितंबर 2020 को 5 राज्यों को ख पांच राज्यों कुन कुन से हैं तो बात हो रही है यहाँ पर यह है आपके आंदरप्रदेश दूसरा तेलंगना गोवा करनाटक और इसके लाबा तिरिपुरा ठीक है तो यह आपको यहाँ पर राइट एंसर होगा ठीक है भारत ने सोदेश में निर्मित परमानौशंता वाली किस मिसाईल का सफल परिक्शन किया है तो यह यहाँ पर दिया है और आपका एक एरेक्ट होगा देखो भारत ने सोदेशी मिसाइल है जिसका नाम है पर्थवी 2 इसके निर्मित परमानु शम्ता वाली जो मिसाइल है इसका यहाँ पर प्रडिक्शन कर लिया है अच्छा सतह से सर्फेस टू सर्फेस वोर करती है मतलब यह अटेक करती है इसके अलबा 350 किलोमेटर की दूरी है यह यहाँ पर मार सकते हैं यानि कि 350 किलोमेटर के बीच में अगर कोई भी टार्गेट होगा तो यह उसको खतम कर देगी पर्थवी 2 मिसाइल अपने साथ 500 से 1000 किलोग्राम तक के आयुद ले जाने में भी सक्षम है यानि कि हत्यार ले जाने में भी सक्षम है ठीक है पहली बार 20 नॉवंबर 2019 को चांदिपूर से ही पर्थवी 2 का सफल प्रेडिक्शन किया गया था तो यह भी चीज आपको यहाँ पर याद रखती है केंदर सरकार ने राज्यों को कोरोना महामारी से लड़ने के लिए राज्ये आपदा पर्तिक्रिया कोश की कितनी फीजदी तक रकम है वो इस्तिमाल करने की मंजूरी है वो दे दी है तो यह यहाँ पर दिया है ओप्शन नमबर C करेक्ट यहाँ पर होने वाला है केंदर सरकार ने राज्यों को कोरोना महामारी से लड़ने के लिए राज्या आपदा पर्तिक्रिया कोश से लगभग पचास फीजदी तक की जो रकम है वो इस्तिमाल करने की मंजूरी दी दी है इन राज्ये इन पैसों से कोरंटीन सुईदाएं जाच प्रयोक शालाएं ऑक्सिजन बनाने वाले जो सयंत्र है वो इस्थापित करने कर पाएंगे और वेटिलेटर और पी पी जो पी पी किट है वो भी यहाँ पर खरीच सकेंगे भारत ने अंतोध्य दिवस निम्न लिखित में से किस दिन मनाया है तो ये मनाया है ओप्शन अमबर आपका डी करेक्ट होगा 25 सितंबर को यहाँ पर मनाया है 25 सितंबर को पंडित दीन दयाल उपाध्याई की जनम वर्सगाट के उपलक्ष में देश भारत देश भर में यहाँ पर अंतोध्य दिवस के रूप में भी मनाया जाता है पंडित दीन दयाल उपाध्याई एक विचारक इतिहास कारक और राजिनितिग्य कारिय करता थे यहाँ पर ठीक है आज मैं आपको रिपीट नहीं करूंगा ठीक है मैं आज यह देखना चाहता हूं कि आज आपको कमेंट में लिखना है कि आपको इमानदारी से लिखना वी इतनी चीजें याद हुई है ठीक है तो आपको यहाँ पर पूरे इस मंत के जितने भी यहाँ पर मैंने डेज या तो करवा दिया है या तो वो लिख लीजिए या फिर जितने भी आपको याद है वो यहाँ पर लिख लीजिएगा ठीक है मैं आपके सभी का कमेंट देखू यह आपका correct होगा खुसी चंदालिया जो है वे यहाँ पर संयुक्त राष्टे परियावरण कार्य करम वे जलवायू परिवर्तन और परियावरण सरंक्षित के महत्व और परियावरण की सुरक्षा के आवशक्ताओं के बारे में जागरुकता बढ़ाएंगी और वे फरवर फार्मसिस्ट डिवस वर्ल्ड फार्मसिस्ट डे निम्न लिखित में से किस दिन मनाया जाता है तो यह मनाया जाता है option number आपका यहाँ पर क्या correct होने वाले है यहाँ पर C correct होगा 25 सितंबर को ही मनाते हैं यह दुनिया भर में स्वास्ते में सुधार के लिए फार्मसी पेश की कीमतों को दर्साने के लिए मनाया जाता है यहाँ पर इस्तांबुल तुर्की में एफ आई पी काउंसिल ने 25 सितंबर को 2009 में विश्व फार्मसिस दिवस की घोशना यहाँ पर की थी तो यह important question यहाँ पर बन सकता है विश्व फार्मसिस दिवस कम मनाया जाता है 25 सितंब अधित्यनात इन्होंने यूपी में माननेता प्राप्त पत्तरकारों को कितने लाग करोड रुपए की स्वास्ते बीमा कवर करने की घोशना है वो यहाँ पर करी है तो यह करी है option number आपका be correct हो गए यहाँ पर 5 लाख रुपए सरकार ने कहा है कि परदेश के सभी माननेता प्राप्त पत्तरकारों को राज्य सरकार 5 लाख रुपए ते की स्वास्ते बीमा कवर जो है वो यहाँ पर प्रदान करेगी इसे के साथ ही योगी अधित्य सरकार ने भी यहाँ पर प्रदेश में कोरणा संकर्मन की वजह से मरने वाले पत्तरकारों के परिवार को सरकार की आर्थिक मदद है वो यहाँ पर दी जाएगी बात UP की हो रही है तो राजदा नहीं है लखनव CM है योगी अधित्यनाथ गवर्नर है आनन्दी बैन पटेल चलिए एक क्यूशन आप लोगों के लिए है आनन्दी बैन को आनन्दी बैन पटेल को किस राजदी का अतरिक्त भार नियुक्त किया गया है गवर्नर की रूप में ठीक है गोविंद माथूर राजकी पशु है बारा सिंगा राजके प्रक्षी है यहाँ पर सारा राजके फूल है पलाश और राजके वरक्ष है अशोग यह जो मैप आप देख रहे हैं यह है यूपी का मैप अच्छे यहाँ पर आप पुछोगी सर्ल लखनव तो लखनव तो यह रहा इसके लवा इस्टेट कौन कौन से देखो पहला है हर्याना दूसरा है उत्राखंड तीसरा यहाँ पर यह कंट्री है जिसका नाम है नेपाल बिहार यहाँ पर देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको जारखंड यहाँ पर यह MP और यहाँ पर यह राजस्थान देखने को मिलेगा भारत की पहली कोश्ट गार्ड अकादमी कहां पर स्थापित की जाएगी तो यह यहाँ पर किया जाएगा option number A आपका यहाँ पर correct हो गए यहाँ ठीक है मैंगलूरू में स्थापित किया जाएगा भारत की पहली तक्रक्षेक अकादमी मैंगलूरू में स्थापित की जाएगी यहाँ कि option number A आपका correct है भारते रिजर्व बैंक के द्वारा पंजाब और महराष्ट सरकारी PMC बैंक ने के नए परसासन के रूप में किसे निक्ट किया गया है तो यह यहाँ पर परसासन के रूप में निक्ट किया गया है B आपका correct है एके दिक्षित यानि की पंजाब और महराष्ट कॉर्परिटिव बैंक के यहाँ पर नए परसासक के रूप में यहाँ पर किसे एके दिक्षित को निक्ट किया गया है सिर्स इस्तर के नोकरशाही फेर बदल के तहत सांस्कृति सांस्कृति सचीव के रूप में किसे निक्ट किया गया है तो यह किया गया है option number A आपका यहाँ पर correct होगा राजविंदर सिंग को यहाँ पर पूर्व नोकरशाही राजविंदर सिंग को अनंत कुमार के स्थान पर सांस्कृतिक सचीव के रूप में निक्त किया गया है जो एक उचिस्तर की नोकरशाही फेर बदल के हिस्से के रूप में राश्टे पिछड़ा वर्ग आयो के सचीव के रूप में भी इस्थानांतित हो गई है अगला क्यूशन इस्समाइल टोरोमा को निम्न लिखित में से किसके अध्यक्स की रूप में चुना गया है तो ये चुना गया है आपका D यहाँ पर करेक्ट होगा ठीक है यहाँ पर यह important question यहाँ बन सकता है अच्छा बुगेन वीली ठीक है बुगेन वीली ये है बुगेन वीले पूर्व विद्रोही सेन्य कमांडर इसमाइल तोरोमा को साउत पैसिफिक में पापोआ न्यू गिनी के स्वायत हिस्से जो पापोआ गिनी जो है यहाँ पर न्यू गिनी है इसका एक स्वायत है निकि इसका एक पार्ट है ठीक है जिसको हम किस नाम से बुलाते हैं आपर बुगेन विले ठीक है इसके अध्यक्स की रूप में चुन लिया गया है option number D आपका correct होगा किसका कारेकाल सरकार द्वारा रिन गरस्त IL and FS समुहे के गेर कारेकारी अध्यक्स की रूप में एक वर्स तक बढ़ाया गया है तो ये बढ़ाया गया है option number B उदे कोटक को यहाँ पर आपका यहाँ पर right answer होगा अच्छा सरकार ने उदे कोटक के कारेकाल को कर्च से परभावित IL and FS समुहे के गेर कारी-कारी अध्यक्स की रूप में एक साल के लिए बढ़ाकर October 2020 के तीसरा दिन से लागू कर दिया जाएगा ठीक है आज का जो आपका क्यूशन है वो यहाँ पर क्या है SDFC Life ने किस बैंक के साथ भागेदारी की है ताकि वह अपनी नीतियों को बैंकों के ग्रहकों को बीच को यहाँ पर क्या कर सके बीच सके अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल में मत भूलेगा आज का जो लाइक का टार्गेट है आपर वो है 2000 का तो प्लीज गाइस इस लाइक के टार्गेट को मुझे अचीव करने में हेल्प करें वीडियो को शेर जरूर कीजे और अगर आपने बैल आइकन को नहीं दबाया है तो बैल आइकन भी जरूर दबाया है